नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में हम स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों Animate CC करके। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं स्टार्ट कर रहा हूँ Animate CC का 2024 वर्जन है और इस सीरीज में मेरा ये फर्स्ट वीडियो होगा और इसमें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा इसके Interface के बारे में। तो दोस्तों आपको Interface समझना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि आप अगर इस पर काम कर रहे हैं आपको पता ही नहीं है कि कौन सा प्रॉपर्टी बार या मेनू बार या टूल्स, इसके कलर को हम कहाँ से चेंज करेंगे, तो आपको पता ही नहीं रहेगा, तो आप इस पर काम नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, जिसको कि हम Interface को पूरी की पूरी कवर करेंगे एक ही वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चैनल दिखा रहा हूं जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan। इस पे मैं दोस्तों कार्टून लगाता हूं। तो दोस्तों इसको अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी इस पे कोई कार्टून बनाता हूं तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए और उस कहानी को जो भी हम क्रिएट करते हैं उसका भी मैं पूरा ओवरव्यू करके दिखाता हूं कि हमने कैसे क्रिएट किए हैं। तो प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब कर लें। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ पर भी क्लिक करके इस चैनल पर जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। ये जो है हमारा Interface होता है, जब आप Animate CC को ओपन करते हैं तो कुछ इस टाइप से जो है खुल के आता है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा चीज़ सीखने को नहीं है, लेकिन एक मेजर चीज़ होता है वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे सबसे पहले अगर लेफ्ट साइड में देखते हैं तो क्रिएट न्यू है, जिसके कि आप जो है नया प्रोजेक्ट को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे ओपन का बटन दिया हुआ है, जिसको क्लिक करके आपका जो पुराना प्रोजेक्ट है उसको आप ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ जो है साइज दिया हुआ है, फुल एचडी है, एंड्रॉयड है, बैनर है, आईपैड है, कैनवा है। यहाँ पे कुछ सेटिंग दिया हुआ है, इसको आपको किस टाइप में किस साइज में वीडियो बनाना है यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। इसको आप मोर पे क्लिक करके आप प्रीसेट पे देख सकते हैं और भी आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। मैंने इस पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे भी कुछ ऑप्शन दिया हुआ और यहाँ पे मैनुअल टाइप भी कर सकते हैं, आपको किस साइज में चाहिए, आपका फ्रेम रेट क्या होगा। यहाँ पे 30 ऑटोमेटिक आता है, आप इसको घटा बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद यहाँ पे जो शो होता है, जो आप इस पे काम किए हैं उस पे यहाँ पे शो होता है। मैंने एक गरीब आदमी करके एक फाइल बनाया था जो अभी मैंने रिसेंटली हिन्दी Kahaniyan पे लगाया था उसके बारे में। तो ये यहाँ पे बेसिक सेटिंग दिया हुआ है, इस पे आप किसी को सेटिंग करना चाहते हैं, मान लीजिए फुल एचडी या एंड्रॉयड के लिए बनाना चाहते हैं, आप इसको डायरेक्ट क्लिक करते हैं। तो मैं आज के इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा फुल एचडी पे क्लिक करता हूँ।
जब हमने फुल एच डी पे क्लिक किए तो हमारा जो साइज है कुछ इस टाइप से खुल के आ गया। यहाँ पे देखिए इसका जो साइज होता है 920 बाय 1080 पिक्सल का साइज होता है, जो कि फुल एच डी का साइज होता है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ सेटिंग दिया हुआ, जैसे बेसिक सेटिंग सबसे पहले मैं बताता हूँ। यहाँ पे राइट साइड में आप देखते हैं तो दो बटन दिया हुआ, इस पे क्लिक करते हैं तो आप जो है इसकी सेटिंग को चेंज कर सकते हैं, Interface को। जैसे बेसिक है, क्लासिक है, डबिंग है, डिजाइनर है, डेवलपर है, एसेंशियल है, फुल स्मॉल स्क्रीन। आप जिस पे भी काम कर, मान लो डेवलपर हैं तो आप डेवलपर पे क्लिक कर सकते हैं, एसेंशियल पे है, क्लासिक है और उसके बाद बेसिक है। तो दोस्तों अगर क्लासिक पे क्लिक करते हैं तो आपका पूरा जो है प्रॉपर ढंग से इस टाइप से सेटिंग आएगा। मान लीजिए हम बेसिक पे क्लिक कर सकते हैं तो आप देखिए हमारा जो इसका Interface है वो चेंज हो गया है। इसी टाइप से अगर मान लीजिए हम डिजाइनर पर चेंज करते हैं तो देखिए इसका Interface कुछ इस टाइप से चेंज हो जाता है। तो आप क्या चीज़ काम करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ से Interface चेंज कर सकते हैं। और सभी में सेम चीज़ होता है प्रॉपर्टी लेफ्ट राइट करने के लिए। तो हम क्या करते हैं, अभी हम रखते हैं क्लासिक पे। क्लासिक पे रखे तो कुछ इस टाइप से इसका Interface आया। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सेट कर सकते हैं और आप मैनुअली बना भी सकते हैं। मान लीजिए इस बटन को आपको इधर चाहिए, ये आपका जो टाइम बार है कुछ इधर चाहिए, तो वो क्रिएट कर सकते हो। आप मैनुअली यहाँ से भी सब हटा सकते हो, जो भी जहाँ पे सेट करना है वहाँ पे सेट कर सकते हो। लेकिन जब यहाँ पे क्लिक करते हैं तो वो ऑटोमेटिक फिर से रीसेट हो जाता। अभी देखिए क्लासिक को मैंने क्या किया, इसको चेंज कर दिया था तो कुछ इस टाइप से आ गया। तो आपको अगर रीसेट करना है तो यहाँ पे जाइए, यहाँ पे जो है वर्क प्लेस में जाइए और यहाँ पर रीसेट क्लासिक कर देता हूँ तो ये ऑटोमेटिक जो है जैसा था वैसा फिर से क्रिएट हो गया, ऑटोमेटिक फिर से क्रिएट हो गया जैसा था। अब ये तो हो गया Interface के बारे में। अब देखते हैं कि कहाँ पे कौन चीज़ रखा हुआ है और इसकी मदद से हम क्या क्रिएट कर सकते हैं। हम मेनू बार के बारे में, टूल्स के बारे में मैं आगे के वीडियो में आपको दिखाऊंगा। आज सिर्फ मैं इसके Interface के बारे में बता रहा हूँ। सबसे पहले ऊपर पे आप यहाँ देखते हैं एक टाइमलाइन दिया हुआ है। आप टाइमलाइन का मतलब समझ सकते हैं, यहाँ पे जो भी क्रिएट करेंगे, यहाँ पे एनिमेशन करेंगे वो यहाँ पे शो होता है। टाइम फ्रेम रेट यहाँ पे दिया हुआ है 5, 10, 15, 20, ये फ्रेम दिया हुआ है, कितना फ्रेम तक आप एनिमेशन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सेकंड दिया हुआ है, एक सेकंड मतलब यहाँ पे फ्रेम रेट 30 का है तो इसलिए 30 फ्रेम पे जाने के बाद एक सेकेंड हो जाता है, 60 सेकेंड पे जाने के बाद 2 सेकेंड हो जाता है। आप इसको मैनुअली चेंज भी कर सकते हैं। तो ये तो हो गया यहाँ पे टाइमलाइन।
अब यहाँ पे इसका लेयर दिया हुआ है, यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप देखें इसको हम इस टाइप से खींच सकते हैं तो यहाँ पे बहुत सारा लेयर दिया हुआ है। अगर यहाँ पे न्यू लेयर क्रिएट करना चाहते हैं तो न्यू लेयर क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे इस सभी लेयर को फोल्डर में भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं आगे डिटेल से बताने वाला हूँ, तो इसको सिर्फ समझना है कि इससे क्या होता है। यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से अगर क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे अगर कोई भी डिजाइन इस टाइप से बना है, सिर्फ इसके हमें जो है फ्रेम आउटलाइन देखना है तो इस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। देखिए कुछ इस टाइप से सिर्फ इसका ये लाइन दिखेगा। इससे आप हाइड कर सकते हैं, इससे आप लॉक कर सकते हैं। लॉक करने के बाद आपको इस पर कोई भी काम नहीं कर सकते। तो इस टाइप से जो हमारा टाइमलाइन काम करता है। यहाँ पे कैमरा दिया हुआ है, यहाँ पे सेटिंग है लेयर की, यहाँ पे इस टाइप से लेयर को जो है प्रॉपर्टी देख सकते हैं कैसे क्या है। इसको हम आगे दिखाऊंगा कैसे यूज करते हैं। तो सबसे पहले हो गया यहाँ पे टाइमलाइन दिया हुआ, उसके बाद यहाँ पे टूल बार दिया हुआ है। इस टूल का हम यूज करके बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में कैसे यूज किया जाता है। इस टूल बार को आप अपने अकॉर्डिंग जहाँ पे भी सेट करना चाहते हैं, लेफ्ट या राइट, वहाँ सेट कर सकते हैं। मुझे लेफ्ट में अच्छा लगता है इसलिए मैंने लेफ्ट में रखा हूँ, आप चाहते हैं तो राइट में भी रख सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी दिया हुआ या यहाँ पे देखिए दो एरो दिया हुआ, इस पे अगर क्लिक करते हैं तो ये खुल के बाहर आ जाता है। यहाँ पे इससे कलर आप यूज कर सकते हैं। मान लीजिए हम इसकी कल हटाते हैं और यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं। इस कलर को चेंज करना है तो इस पे डबल क्लिक करके आप इसको कलर चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर आपको करना है चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आउटलाइन का कलर फिल कर सकते हैं, यहाँ से फिल कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको यहाँ से भी मिल जाता है। तो इसको अभी हम क्या करते हैं यहाँ से अभी, और उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, इसको हम अभी बंद करते हैं यहाँ से। ये तो था कलर का ऑप्शन, नीचे दिया हुआ फिर से ये बहुत सारा हमारे पास कलर आ गया। यहाँ पे भी क्लिक करके आप कलर को चेंज कर सकते हैं, ग्रेडियंट भी डाल सकते हैं, जो भी आप देख सकते हैं। उसके बाद जो थर्ड ऑप्शन है अलाइनमेंट का है। अलाइनमेंट के बारे में भी बताऊंगा, इसको समझना भी बहुत ज़रूरी होता है। लेफ्ट राइट या बॉटम या डिस्ट्रीब्यूट करना है, इसको हम कैसे करते हैं। यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए इसकी जो है पिक्सल को दिखाता है कि आपका पॉइंटर कहाँ पे रखा हुआ है। देखिए यहाँ जहाँ भी माउस ले जाते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे ये चेंज होता है। उसके बाद यहाँ से जो है इसकी जो है एंगल को चेंज कर सकते हैं, इसके कितने बड़े लेफ्ट राइट या थ्री डी डायमेंशन है, सब किसी का यहाँ पे प्रॉपर्टी दिया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं ये सब लाइब्रेरी यहाँ पे शो होता है। अगर कुछ बना के रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको शो होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए फोल्डर बन के आ जाता है, कौन सा आप कहाँ पे रखना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है अगर आपके पास परचेज है तो ये आपको यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसके कुछ प्रॉपर्टी होते हैं, इस प्रॉपर्टी को चेंज कर सकते हैं। अभी मान लो हमने नॉर्मल रखा है, कोई किसी को सेलेक्ट नहीं कर रखे हैं, तो ये जो है आपके इस जो आपको स्क्रीन है इसके प्रॉपर्टी शो हो रहा है। यहाँ से देखिए मैग्नेट है, यहाँ से कुछ सेटिंग दिया हुआ है, यहाँ पे देखिए शो रूलर है, रूलर सिर्फ शो हो जाएगा, इससे कोई यूज नहीं कर सकते हैं। यहाँ से इसके साइज दिया हुआ है nine twenty by ten eighty pixel, इसको आप चेंज भी कर सकते हैं, कुछ इस टाइप से चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। मैं अभी नाइन ट्वेंटी ही रखता हूँ। यहाँ से पूरा सेटिंग दिया हुआ है, इस सबको भी हम आगे के वीडियो में आपको दिखाऊंगा। और अगर इसको सेलेक्ट करते हैं तो अब सेलेक्ट करने के बाद इस जो सिलेक्शन है इसकी प्रॉपर्टी खुल गया। तो जिस चीज़ को आप सेलेक्ट करेंगे उसका यहाँ पे प्रॉपर्टी आ जाएगा। और प्रॉपर्टी में भी यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्ट है, फ्रेम है, इस टाइप से टूल है, सभी यूज आ जाता है। इस टूल को जो ही सिलेक्ट करेंगे यहाँ की प्रॉपर्टी कुछ और हो जाएगा। मान लीजिए हम इसको सेलेक्ट करते हैं, यहाँ से मान लीजिए हम अभी इसको सेलेक्ट करते हैं तो इस टाइप से इसकी प्रॉपर्टी कुछ और हो जाता है। अब मान लीजिए इसको हम डिलीट कर देते हैं, इसकी प्रॉपर्टी ख़त्म हो गया। तो आप जिस भी टूल को सेलेक्ट करके उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रॉपर्टी चेंज हो जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे इतना ही दिया हो। और यहाँ पे देखिए कुछ जो है आपके यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। इस ऑप्शन का बेसिकली काम होता है, पहले हम लेफ्ट साइड में देखते हैं, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ, यहाँ पे सीन वन है, जो भी आप यहाँ पे खोलेंगे, जितना भी सीन खोलेंगे उतना सीन यहाँ पे यूज होता है। अभी हमारे पास सिर्फ एक है तो एक यूज हो रहा है। और ये अनटाइटल मतलब फाइल का नाम दे रहा है कि कौन से फाइल आप खोल रखे हैं। यहाँ पे ऑप्शन आता है कि देखिए हाइड हो जाता है और इससे आप इसको रोटेट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जो आपका पेज है उसको आप रोटेट कर सकते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ता है। अगर आपको लगे कि ज़रूरत है तो आप यहाँ से रोटेट कर सकते हैं। इस जो टूल है इसका यूज होता है अगर मान लो कोई भी प्रोजेक्ट आप बना रहे हो, आपका प्रोजेक्ट बड़ा है, मान लो फ्रेम से बाहर आ गया, आप चाहते हैं कि हमको ये बाहर का ना दिखे तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए तो सिर्फ आपके जो पेज है उसी पर का दिखेगा, लेकिन आपके पास बगल में साइड में है, आप कुछ भी बना लीजिए साइड का नहीं दिखेगा इस पर क्लिक करके। यहाँ पे इस पेज का जो है रेशियो दिखा रहा है कितना बड़ा दिखेगा। अगर आप फिट टू विंडो करते हैं तो आपको इतना बड़ा दिख गया, अगर आप हंड्रेड परसेंट करते हैं या ट्वेंटी परसेंट करते हैं तो इस हिसाब से आपका रेशियो दिखेगा इस टाइप से, ठीक है। तो ये पूरा जो है दोस्तों, और ओवरव्यू में मैंने आपको डिटेल से बताया कि कौन सा कहाँ पे यूज होता है और किससे कैसे यूज करते हैं। आगे के वीडियो में आपको बताऊंगा इसके टूल्स के बारे में, और मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही वीडियो बनाऊंगा पूरा टूल्स के बारे में। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए thank you.